अब बात करते हैं हम किसकी, डिस्क्रीट सीरीज की बात करते हैं। क्वार्टाइल की कहानी किसमें, डिस्क्रीट सीरीज में पढ़ते हैं। डिस्क्रीट सीरीज एक क्वेश्चन है, कैलकुलेट द वैल्यूज ऑफ, मेरे पास में एक एक्स है दस पाँच सात, दस पाँच सात ग्यारह आठ, एक फ्रीक्वेंसी है पंद्रह बीस पंद्रह बीस पंद्रह अठारह बारह, और मुझे Q one and Q three find करना है इसके अंदर। ठीक है बच्चे, find the value of Q one and Q three. हाँ जी बच्चे, डन। अब देखिए क्यू वन डिस्क्रीट से, आप हमेशा ध्यान रखो बच्चे, जहां पर भी हमें एड्रेस लेना होता है, जहां पर भी साइज लेना होता है कि चीजें कहां पर मिलेंगी, एड्रेस लाइक मीडियन में भी लेना था तो वहां पर हमें एफ का सी एफ करना पड़ता है। मीडियन में भी करता है, यहां भी करेंगे एफ का सी एफ। ठीक है, जहां पर भी साइज का होता है तो पंद्रह और बीस पैंतीस और पंद्रह पचास और अट्ठारह सिक्सटी एट और ये आपका अस्सी। क्लियर है? और सम भी कितना है इसका आपका सिग्मा एफ आपका एट्टी, जिसको आप एन भी बोलेंगे। ठीक है जी, हाँ जी, सी एफ आ गया। अब वही आप करेंगे, पहले क्यू वन के लिए size of Q one calculate करेंगे। Size of Q one equals to N plus one divided by fourth term solve करते हैं हम यहाँ पर एन। एन मेरे पास में क्या है, अस्सी प्लस एक डिवाइडेड बाय चार फोर्थ टर्म, तो अब मेरे पास में twenty point two five fifth term. तो यहाँ पर अगर डिस्क्रीट सीरीज तो बहुत आसान है, पॉइंट में आ जाए तो कोई दिक्कत नहीं है। ऑलरेडी इस पर चर्चा हो चुकी है कि twenty point two fifth term कहाँ मिलेगा, तो twenty point two fifth term, तो यहाँ से तो आपका पंद्रह तक तो आपका डेटा कौन सा है, दस है, लेकिन पंद्रह के बाद सोलहवें इस प्लेस से आपका पैंतीसवें प्लेस तक कौन बना हुआ है डाटा, पाँच बना हुआ है, तो twenty point two five पर भी कौन होगा आपका, पाँच ही होगा। देखिए किसके अंदर आता है ट्वेंटी पॉइंट टू फाइव, इसके अंदर नहीं आता है, वो इसमें आता है ना सी एफ में, इसके अंदर। तो इसके सामने कौन सा डाटा है आपका, पाँच। तो यहाँ पर बेसिकली क्यू वन की वैल्यू कितनी होगी आपके पास में, पाँच। ठीक है, क्लियर है, क्योंकि दस तो पंद्रह तक इस एंड हो गया, पंद्रह के बाद शुरू हुआ और पैंतीस तक रहा कौन, पाँच। ठीक है ना, तो two point twenty point two five पे कौन होगा, पाँच होगा। इसी तरीके से आपको क्या निकालना है यहाँ पर, साइज ऑफ क्यू थ्री, ये क्या होगा आपके पास में, साइज ऑफ क्यू वन वाला फॉर्मूला सेम रहता है, अपॉन में फोर्थ टर्म, और यहाँ पर आपके पास में थ्री निकालो तो थर्ड से मल्टीप्लाई, तो सॉल्व करोगे आपके पास में क्या होगा, थ्री और क्यू वन तो रहेगा रहेगा, फिफ्थ टर्म तो sixty point seven fifth term. तो आप देखेंगे जरा क्यू थ्री तो सिक्सटी पॉइंट सेवन फाइव किसमें मिलेगा, सिक्सटी पॉइंट दिस वन इसमें मिलेगा ना, तो इसके सामने कौन सा डाटा है, इलेवन, तो क्यू थ्री का आंसर क्या हुआ, इलेवन। तो अब आपको डिस्क्रीट सीरीज भी अच्छे समझ में आ गई बच्चे। कोई डाउट किसी बच्चे को तो प्लीज पूछ लीजिए, तो नोट करो।
चलिए नेक्स्ट कर रहे हैं हम कॉन्टिन्यूस सीरीज, तो हमारा क्वार्टाइल एंड हो जाएगा। नेक्स्ट पार्ट कौन सा है बच्चे? कॉन्टिन्यूस सीरीज। तो कॉन्टिन्यूस सीरीज में क्या है? मार्क्स है, वेट, हाँ वेट कर लो पाँच मिनट। मार्क्स है बच्चे हमारे पास में ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव से थर्टी, थर्टी, थर्टी फाइव और forty, forty five and forty five to fifty. और ये आपका कॉन्टिन्यूस सीरीज क्या होता है, ऑलरेडी डिस्कशन बहुत डिटेल में हो चुकी है बच्चे। मैंने पहले इतना टाइम इसलिए लिया था बताने में ताकि आगे का सफ़र आपके लिए आसान हो। तो कॉन्टिन्यूस सीरीज जो बच्चे बिल्कुल बीच में से क्लास बिल्कुल नहीं देखें, कुछ भी समझ में नहीं आएगा, मैं खुद कह रहा हूँ इस बात को, स्टार्टिंग से देख के चले। ये कॉन्टिन्यूस सीरीज में जो डेटा है वो एक्स के कॉलम में आएगा। अब इसके बाद इसकी फ्रीक्वेंसी दी हुई है। कॉन्टिन्यूस सीरीज क्या होता है ऑलरेडी डिस्कस हो चुका है हमारा। दस बीस बीस दस बीस बीस पंद्रह पंद्रह बीस, हम्म, कहीं गड़बड़ कर दी हमने। बीस से पच्चीस, पच्चीस तीस, तीस से पैंतीस, पैंतीस से चालीस, चालीस से पैंतालीस और पैंतालीस से पचास, ठीक है, हाँ जी। तो बीस बीस हो गया और उसके बाद पंद्रह पंद्रह बीस, पंद्रह पंद्रह बीस। चलिए, तो क्वार्टाइल का मतलब होता है ना, पहले उसका साइज एड्रेस लेना पड़ता है, जहां भी एड्रेस लेना पड़े वहां पे एफ का सी एफ करना ही पड़ेगा आपको। तो आइए क्या होगा, दस और बीस ऐड कर देंगे तो हो जाएगा तीस, पचास, कैसे सी एफ निकालते हैं ऑलरेडी मीडियम में बात कर चुके हैं हम इसके, सिक्सटी फाइव और ये सत्तर और ये अस्सी और ये बीस आने का सौ, और ये क्या हो जाएगा मेरा एन इक्वल्स टू हंड्रेड। चलिए साइज ऑफ, पहले मैं क्यू वन निकाल रहा हूँ इसमें, दिस वन, तो size of Q one, size of Q one equals to आपके पास में क्या फॉर्मूला, कंटिन्यूस सीरीज है तो यहाँ पे फॉर्मूला रहने वाला है N by fourth only, plus one नहीं आता है, मीडियम में भी नहीं था, यहाँ भी नहीं आएगा। फोर्थ टर्म आप सॉल्व करते हैं इसको तो हंड्रेड बाय फोर्थ टर्म equals to twenty fifth term. बात समझ गया आप? क्लियर है? कोई डाउट किसी बच्चे को? तो यहाँ पर हम सॉल्व करते हैं इसको। Size of Q one equals to, size of Q one तो आ गया, मैं यहाँ पर क्यू वन निकाल रहा हूँ। तो क्यू वन का फॉर्मूला क्या होगा मेरे पास में, L plus N by four, ठीक है, minus C F upon F into I. अब आपका ट्वेंटी फिफ्थ किसमें आता है, ट्वेंटी फिफ्थ तो आपका इसमें आएगा, ठीक है। अब सी एफ में देखेंगे ट्वेंटी फिफ्थ आपका इसमें आएगा। तो यहाँ से आपके पास में क्या क्या है, इसके अंदर लोअर लिमिट क्या है, एल इक्वल्स टू क्या है आपका ट्वेंटी फाइव, और आपके पास में एन बाई फोर आपका ऑलरेडी है क्या ट्वेंटी फाइव, और आपका आई क्या है पाँच गैप जो है, और एफ क्या है आपका इस इंटरवल में ट्वेंटी, और सी एफ क्या है आपका, सी एफ इससे ऊपर वाला होता है तो टेन। तो बस क्यू वन इक्वल्स टू, अब आप कैलकुलेट करने चलते हैं, तो Q one equals to L, L मतलब क्या होगा आपके पास में पच्चीस प्लस पच्चीस माइनस सी एफ अपॉन आपका एफ इंटू आई, पच्चीस प्लस पाँच बटा बीस, एक बटा चार गुणा पाँच, and Q one equals to twenty five plus one point two five and twenty six point two five. Quartile one हो गया। बात समझिए बच्चे, क्वार्टाइल थ्री निकालेंगे तो आपको पता है साइज ऑफ क्यू थ्री क्या हो जाएगा, यहाँ पर मल्टीप्लाई बाय थ्री लग जाएगा, ठीक है, और यहाँ पर भी आपके पास में थ्री आ जाएगा। क्लियर है? तो किसी बच्चे को डाउट? तो यहाँ पर कंटिन्यूस सीरीज में आप बस इस बात को ध्यान रखेंगे, क्यू थ्री के लिए, क्यू थ्री के लिए size of Q three, size of Q three equals to N by four term, ये थ्री से मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है। और फॉर्मूला क्या बनेगा आपके पास में क्यू थ्री का, आपके पास में L plus three N by four minus C F upon F into I. बात समझ गए बच्चे, क्लियर है? तो ये आपने मीडियन का रखा है, तो इसमें आपको किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं आनी चाहिए। क्लियर है? तो आज की क्लास में इतना ही, जिसमें मैंने क्वार्टाइल को इंडिविजुअल सीरीज, डिस्क्रीट सीरीज और कंटिन्यूस सीरीज तीनों में ही वाइंड अप कर दिया है। मैं नेक्स्ट क्लास में डिसाइल पे बात करूंगा, फिर एक क्लास में मैं आपसे जो है परसेंटाइल पे बात करूंगा। क्लियर है? तो ये तीन टाइप्स के पार्टीशन हमारे कवर हो जाएंगे।